हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EXAM STUDY WITH SANGEETA में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे Bihar Police Constable 2023 के लिए STATIC GK के टॉप 50 मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को। दोस्तों इन सभी प्रश्नों को हम एक सुपर फास्ट रिवीजन के जरिए यहाँ पर कवर करेंगे, जिससे कि आपका समय भी यहाँ पर बचे। और यहाँ मैंने कोशिश की है इस वीडियो में कि आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन ही यहाँ पर रखे जाएं, जो कि प्रतियोगिता परीक्षा में रिपीट होते हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, केंद्रीय आलू शोध संस्थान कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम में ये क्वेश्चन कई बार रिपीट भी हुआ है। तो केंद्रीय आलू शोध संस्थान कहाँ पर है? शिमला में। 28 मई 2023 को, ये डेट याद रखिएगा, 28 मई 2023 को भारत के नए संसद भवन का उद्घाटन किसने किया? राइट आंसर है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। पूर्व राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह, पूर्व राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह की जयंती कब मनाई जाती है? तो इनकी जयंती मनाई जाती है 5 मई को। इंपॉर्टेंट फैक्ट इनके लिए देख लेते हैं। भारत के सातवें राष्ट्रपति ज्ञानी, ज्ञानी जैल सिंह राष्ट्रपति की शपथ लेने वाले एकमात्र सिख नेता के रूप में याद किए जाते हैं और 1972 में जैल सिंह को पंजाब के मुख्यमंत्री के रूप में भी चुना गया था। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय जेनेवा में स्थित है। कहाँ पर? जेनेवा में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नए संसद भवन की आधारशिला कब रखी थी? तो इसकी आधारशिला रखी गई 10 दिसंबर 2020 को। ठीक है, 10 दिसंबर 2020 को। फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार का नाम क्या है? तो फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार का नाम है सेवेलियर डे ला लीजन डी होनूर। ठीक है, ये फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार का नाम है। किस नेशनल पार्क में, किस नेशनल पार्क में 1500 साल पुरानी रॉक पेंटिंग और 1800 से लेकर 2000 साल पुराने मानव निर्मित जलाशय निकायों को खोजा गया? तो ये खोजे गए बांधवगढ़ नेशनल पार्क में और ये मध्य प्रदेश में पड़ता है। बांग्लादेश की संसद का नाम बताइए। तो बांग्लादेश की संसद का नाम है जातीय संसद। एग्जाम में संसद स्टैटिक रूप स्टैटिक जीके के रूप में बार बार रिपीट होते हैं, जैसे कि जापान का पूछा जाता है डायट, ऐसे ही बांग्लादेश का भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पड़ोसी देश है हमारा, इसीलिए।
बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान करंट अफेयर में दोस्तों इस समय चर्चा में है, क्योंकि यह जलाशय और रॉक पेंटिंग खोजी गई। तो याद रखिएगा ये उमरिया जिले में है। 1968 में राष्ट्रीय उद्यान इसे घोषित किया गया और उन्नीस सौ तिरानवे में टाइगर रिजर्व। नीदरलैंड सरकार की रिपोर्ट को किस नाम से जाना जाता है? तो नीदरलैंड सरकार की रिपोर्ट को ऑरेंज बुक के नाम से जाना जाता है। बुद्ध जयंती को और किस नाम से जाना जाता है? तो बुद्ध जयंती को हम बुद्ध पूर्णिमा के नाम से जानते हैं। यह दिन भगवान गौतम बुद्ध की जयंती का प्रतीक है, जिन्हें बौद्ध धर्म के संस्थापक व्यक्ति के रूप में माना जाता है, ठीक है। और इनका जन्म जन्म लुम्बिनी नेपाल में हुआ था। लोसांग उत्सव कहाँ मनाया जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लेना इसको। लोसांग उत्सव सिक्किम में मनाया जाता है। कहाँ? सिक्किम में। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, किस पोर्ट को जे एल एन पोर्ट या फिर निहावा सेवा पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है? सही आंसर है जवाहरलाल नेहरू पोर्ट को। ढींग एक्सप्रेस के नाम से किस को जाना जाता है? तो हिमा दास ये एक एथलीट हैं, इन्हें ढींग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है। ये नाम इनको इनके गांव के नाम के नाम के नाम से दिया गया है, ठीक है, ढींग एक्सप्रेस। विश्व एथलेटिक दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो विश्व एथलेटिक दिवस सात मई को मनाते हैं, ठीक है। रविंद्र भारती विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? तो रविंद्र भारती विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में। कूनो नेशनल पार्क किस राज्य में है? तो कूनो नेशनल पार्क ये मध्य प्रदेश में है दोस्तों। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। यह उन्नीस सौ इक्यासी में एक वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में स्थापित किया गया था और दो हज़ार अठारह में से राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया। महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि किसने दी है? तो महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि दी है रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा दी गई। सक्षम का फुल फॉर्म क्या है? तो सक्षम का फुल फॉर्म याद रखिएगा, stimulating advance knowledge for sustainable health management. यह देश में सभी स्वास्थ्य पेशेवर को ऑनलाइन प्रशिक्षण और चिकित्सक शिक्षा प्रदान करने के लिए समर्पित और एकीकृत मंच है, यानी कि पोर्टल है। प्रसिद्ध राष्ट्रीय स्मारक पीसा की झुकी मीनार कहाँ पर है? तो पीसा की झुकी मीनार ये इटली में है। कहाँ पर? इटली में। दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रीय संघ यानी कि आसियान का आदर्श वाक्य क्या है? तो इसका आदर्श वाक्य है one vision one identity one community, ठीक है। आठ अगस्त को एशियन दिवस के रूप में मनाया जाता है, सॉरी आसियन दिवस के रूप में मनाया जाता है। उसका सचिवालय इंडोनेशिया जकार्ता में है। Sea Harrier S H six zero six क्या है? तो ये एक फाइटर जेट है, इसे ब्रिटिश एरोस्पेस डिजाइन द्वारा निर्मित किया गया है। स्टैचू ऑफ यूनिटी की स्थापना कहाँ की गई? तो सभी जानते हैं statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel की प्रतिमा है जो कि गुजरात में है, लेकिन इसकी इसके किनारे नदी कौन सी बहती है? तो वो इंपॉर्टेंट है, वो है नर्मदा नदी।
किसे पहले डच डच ईस्ट इंडिया के नाम से भी जाना जाता था? सही आंसर है इंडोनेशिया। यह दक्षिण पूर्व एशिया में सबसे बड़ा देश है, ध्यान रखना। कश्मीर की किस झील में पहली बार एक दुर्लभ एलिगेटर गार मछली खोजी गई? तो ये डल झील में खोजी गई। ठीक है, कश्मीर की डल झील में पहली बार एक दुर्लभ एलिगेटर गार मछली खोजी गई, यानी कि ये देखने में एलिगेटर सी लगती है लेकिन है ये मछली, और ये मछली उत्तरी अमेरिका की मूल निवासी है, इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। स्टैचू ऑफ यूनिटी किस नदी के किनारे है? अभी मैंने आपको बताया था, तो ये नर्मदा नदी के किनारे स्थित है। माई लाइफ इन डिज़ाइन के पुस्तक के लेखक कौन है? तो गौरी खान, जो कि अभिनेता शाहरुख खान की पत्नी है, माई लाइफ इन डिज़ाइन पुस्तक की लेखिका हैं। डेली न्यूज़ किस देश का समाचार पत्र है? आंसर है न्यूयॉर्क का। यूरोपीय संघ के संस्थापक देश कौन से हैं? तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। यूरोपीय देश के संस्थापक देश हैं Germany, France, Italy, Netherland, Belgium और लग्जमबर्ग। इसकी स्थापना हुई 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को और मुख्यालय ब्रुसेल्स में है इसका। माउंट एवरेस्ट को तिब्बती भाषा में क्या कहते हैं? देखिए, माउंट एवरेस्ट को तिब्बती भाषा में बोला जाता है चोमोलुंगमा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। नेपाली भाषा में आपने अक्सर बुकों में पढ़ा है सागरमाथा कहते हैं, यानी कि नेपाल में इसको सागरमाथा कहते हैं। और दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट इसी पे स्थित है। चलिए माउंट एवरेस्ट इसके और भी फैक्ट हैं, देख लेते हैं। देखिए, दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है और ये नेपाल में स्थित है। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 8,848 मीटर है, लगभग 8900 मीटर कह सकते हैं। आईटीयू का फुल फॉर्म क्या है? तो आईटीयू का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन। ठीक है, इसकी स्थापना हुई 1865 में, मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है और ये एग्जाम में क्वेश्चन आया भी है। राउरकेला स्टील प्लांट किस देश की सहायता से लगाया गया? सही आंसर है जर्मनी। अभिनव बिंद्रा किस खेल से संबंधित है? तो अभिनव बिंद्रा ये निशानेबाज हैं। ठीक है, पूर्व कह सकते हैं आप। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व हिंदी दिवस और और राष्ट्रीय हिंदी दिवस को ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाते हैं। ठीक है, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में पड़ता है। मिजोरम की राजधानी क्या है? तो मिजोरम की राजधानी है दोस्तों आइजोल। क्या है? आइजोल। जगन्नाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो जगन्नाथ मंदिर है पूरी उड़ीसा में। ठीक है, जहाँ पर रथ यात्रा निकलती है। अर्जेंटीना की मुद्रा का नाम क्या है? तो अर्जेंटीना की मुद्रा का नाम है पीसो। संयुक्ता पाणीग्राही किस नृत्य से संबंधित है? आंसर है ओडिसी। तास किस देश का समाचार एजेंसी है? तो तास ये रूस का समाचार एजेंसी है। बाबर का मूल नाम क्या था? तो बाबर का मूल नाम पूछा जा रहा है, बाबर का मूल नाम था जहीरुद्दीन। ठीक है, पूरा नाम है जहीरुद्दीन बाबर कहते हैं इनको पूरा नाम। अष्ट अध्याय के रचनाकार कौन है? तो अष्ट अध्यायी इस पुस्तक के रचनाकार है पाणिनि। इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। आगरा किस नदी के किनारे बसा है? तो आगरा यमुना नदी के किनारे बसा है। और अगर आपसे पूछे दिल्ली, तो दिल्ली भी यमुना नदी के किनारे है। ठीक है दोस्तों, बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान यह है महाराष्ट्र में। भूटान की मुद्रा का नाम क्या है? तो भूटान की मुद्रा का नाम है न्यूगल ट्रम। ठीक है, न्यूगल ट्रम।
गोरखपुर एयरपोर्ट का नया नाम क्या रखा गया है? तो गोरखपुर एयरपोर्ट का नया नया नाम रखा गया है महायोगी गोरखनाथ एयरपोर्ट। कोपा किस देश की विमान सेवा है? तो कोपा ये पनामा देश की विमान सेवा का नाम है। बाल योगी एथलेटिक स्टेडियम कहाँ पर है? राइट आंसर है हैदराबाद में। अर्जेंटीना की राजधानी क्या है? तो अर्जेंटीना की राजधानी एग्जाम में पूछी जाती है, इसका नाम है ब्यूनस, ब्यूनर्स, यहाँ पर रहा होगा ब्यूनर्स आयरस। क्वेश्चन नंबर पचास, सिख धर्म का पवित्र ग्रंथ क्या है? तो सिख धर्म का पवित्र ग्रंथ है गुरु ग्रंथ साहिब।